नमस्कार दोस्तों, हेल्पफुल चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज मेरा टॉपिक है कि न्यूमरोलॉजी के थ्रू, जी हाँ जी हाँ, न्यूमरोलॉजी के थ्रू हम नाम से कैसे जानें कि आपकी शादी किस ईयर में होगी और कब होगी। तो दोस्तों ये जैसे किसी को कुछ नहीं पता है और उसकी शादी नहीं हो रही है, कोई प्रॉब्लम आ रही है, डे लेट हो गया है, तो वो चीज़ हम फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें नंबरों का हमें जो आपका नेम है, जो आपके सर्टिफिकेट में चलता है, उसमें ही लेना है। क्या करना है हम ये अपनी वीडियो में बताते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं बता दूं, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, उसके नीचे एक रेड बटन है उसको क्लिक कर दीजिए, उसके बगल में एक रिंग मिलेगी प्रेस कर दीजिए ताकि नई वीडियो अपलोड होने पे नोटिफिकेशन के रूप में मिल जाए। और समस्याएँ हो तो मेल कर दीजिए nitin five four nine at the rate Gmail dot com पर। दोस्तों अब चलते हैं टॉपिक की ओर। तो आप नाम से कैसे जान सकते हैं कि शा, कि शादी किस ईयर में और किस एज में होगी न्यूमरोलॉजी के थ्रू। दोस्तों यहाँ पे मैंने एक नाम लिया है एक पर्सन का, मुकेश वर्मा जी लिखा है, तो आप लोग स्पेलिंग सही से देख लीजिएगा और अपने हिसाब से कर लीजिएगा। आप अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर पे जो वर्ड्स लिखे हैं, एम जो आता है थर्टीन नंबर पे आता है, U twenty one, K eleven, E five S उन्नीस, H eight, V twenty two, E five, R eighteen, M thirteen, A one, तो इस नंबर पे जो आता है थर्टीन, ठीक है। तो अब ये सारे नंबर लिख लिए, इसको हम लोग सिंगल डिजिट में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो थर्टीन को one plus three is equal to four, twenty one को हम थ्री और एलेवन को टू, फाइव फाइव रहेगा, नाइनटीन को वन आ जाएगा, एच एट है ही है, twenty two four, E five, A R eighteen है तो नाइन और एम थर्टीन है तो फोर, ए वन है तो वन, ठीक है। तो इस तरीके से एक नंबर आ जाएगा four three two five one eight four five nine four one, ठीक है। अब हम लोग एक कॉलम बना लेते हैं यहाँ पे रिपीट और not non not repeat, ठीक है। फर्स्ट इसमें यहाँ पे हमने एक से लेके सात नंबर यहाँ पे लिखा है कि फर्स्ट नंबर पे इसमें क्या करना है कि आपको सबसे पहले वो नंबर उठाना है जो सबसे बड़ा हो अंकों में, ठीक है। तो यहाँ सबसे बड़ा अंक दिख रहा है मुझे नौ नंबर, फिर उसके बाद सेकंड नंबर पे क्या है एट नंबर, फिर वो एट नंबर लिखना है, फिर उसके बाद second second high third highest, फिर उसके बाद five, fourth highest four, fifth highest three, sixth highest two, seventh highest one, ठीक है। तो इसमें क्या करना है कि ये देखना है कि वो नंबर, जो नंबर हमने लिखा है ऑर्डर पे, वो रिपीट कितनी बार हुआ है। जैसे कि यहाँ पे पाँच दो बार रिपीट हुआ है तो दो बार रिपीट हुआ है, और नहीं रिपीट, जो नंबर रिपीट नहीं हुए उनमें हमने क्रॉस लगा लिया, जो रिपीट हुए हैं उनके आगे हमने रिपीटिंग संख्या लिख ली है, ठीक है। तो पाँच कितना है दो बार, चार कितना है तीन बार, और एक कितना है दो। तो हमारे पास कौन कौन से नंबर मिल गए, पाँच, चार और एक, ठीक है दोस्तों। अब आपको क्या करना है कि अब जैसे कि पाँच दो बार रिपीट हुआ है, चार तीन बार रिपीट हुआ है, ठीक है, चार तीन बार रिपीट हुआ है और एक दो बार रिपीट हुआ है, तो ये पाँच चार एक। अब आपकी जो इस एज में आपने शादी की सोच रहे हो जो एज शादी के लिए आप सोच रहे हो तो वो एज के लिए आप उस ईयर को देख लीजिए। जैसे कि अब 2018 है तो 2018 का अगर हम लोग सम करेंगे तो 11 आएगा, two plus one three, eight plus three is equal to eleven, eleven one plus one is equal to two, तो पाँच तो नहीं आ रहा है। फिर ठीक 2019 भी चेक करते हैं, तीन आएगा, 2024 आएगा, लेकिन 2040 ट्वेंटी में फोर आ रहा है तो फोर में शादी नहीं होगी, शादी होगी जब फाइव आएगा, मतलब फाइव पहले आना चाहिए, मीन्स सबसे बड़ा नंबर आना चाहिए पहले, तभी उस ईयर में शादी होगी, ठीक है। तो 2021 में आएगा फाइव आ रहा है तो फाइव में आएगा। फिर अगर जब आ, क्या कहते हैं 2021 पे ट्वेंटी टू वन पे नहीं हुई, तो मान लीजिए 2021 में नहीं हुई, तो फिर टू फिर लास्ट के सबसे छोटे नंबर वाले ईयर में शादी होगी। तो आप ये मान लीजिए कि 2026 में ही टेन आता है तो वन, ठीक है, तो वन आया। तो इस तरीके से हम लोग ये जान सकते हैं। और अगर पीछे जाना है तो जितने नंबर ये जो रिपीट हो रहे हैं उनमें से आप क्या कहते हैं उस ईयर को माइनस कर सकते हैं और प्लस कर सकते हैं उतने ये नंबर को। पाँच जैसे दो बार आया तो जो करंट ईयर हुआ है तो पाँच उसमें माइनस कर दीजिए, ठीक है, और, और पाँच उसमें प्लस कर दीजिए आगे में, और अगर नहीं होता और प्लस पाँच एज में कर दीजिएगा। तो इस तरीके से आप जान सकते हैं। तो दोस्तों ये रही मेरी वीडियो, अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, चैनल को सपोर्ट करिए, और कोई समस्या हो तो मेल कर दीजिए nitin five four nine at the rate Gmail dot com पर। धन्यवाद दोस्तों हेल्पफुल चैनल को देखने के लिए। Please please subscribe the channel.